सो हाय एवरीवन, जैसा कि मैंने एक पोल क्रिएट किया था, उसमें पूछा था कि मेरी नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे रहनी चाहिए, तो 59% लोगों ने बोला था कि ragging and my personal experience, तो उसकी वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुका हूँ, तो उसकी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगा और आई बटन पे भी उसकी लिंक है। और 41% लोगों ने बोला था कॉलेज वाइज एमपी का सेकंड राउंड कट ऑफ क्या होना चाहिए, तो इस वीडियो में मैं वही डिस्कस करने वाला हूँ कि एमपी का जो सेकंड राउंड का है कॉलेज वाइज कट ऑफ क्या हो सकता है। मैं ऑलरेडी ओवरऑल कट ऑफ तो बता चुका हूँ, अब इस वीडियो में college wise cut off for government and private medical college, तो वीडियो थोड़ा लंबा ज़रूर हो जाएगा, बट आप वीडियो को पूरा देखें, और या तो फिर मैं heading wise heading wise cover करूँगा कि इस टाइमलाइन में भी दे दूँगा कि इस कॉलेज का इस ड्यूरेशन में मैंने कट ऑफ बताया है, तो आप उसको स्किप करके देख सकते हैं। तो चलिए हम शुरू करते हैं। उससे पहले यदि आपको वीडियो अच्छा लगे तो प्लीज़ लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और सब्सक्राइब करिएगा, बिकॉज इस चैनल में मैं अपना जो MBBS की एक्सपीरियंस है और NEET एग्जाम की स्ट्रेटजी से रिलेटेड वीडियो मैं अपलोड करता रहूँगा। तो चलिए हम शुरू करते हैं। तो गाइस सबसे पहले मैं GOVERNMENT MEDICAL COLLEGE का डील करूंगा, ठीक है ना, उसके बाद प्राइवेट में। तो सबसे पहले अगर हम बात करते हैं एमजीएम के लिए, तो एमजीएम के लिए जो है जनरल की कट ऑफ जा सकती है 9500 के अराउंड। उसके बाद अगर हम बात करते हैं ईडब्ल्यूएस के लिए, तो ईडब्ल्यूएस के लिए 13,300 के अराउंड जा सकती है, ठीक है ना। बाकी अगर हम बात करते हैं ओबीसी के लिए, तो ओबीसी का ऐसा है, ओबीसी का 12,800 के अराउंड जा सकती है ऑल इंडिया रैंक। अगर हम बात करते हैं एसटी के लिए, तो एसटी कैंडिडेट के लिए जा सकती है लगभग 1,72,000 ऑल इंडिया रैंक के अराउंड। अगर हम बात करते हैं एससी के लिए, तो एससी के लिए जा सकती है 60,000 ऑल इंडिया रैंक के अराउंड। क्लियर। तो ये रही बात हमारे एमजीएम की। इसमें यह भी हो सकता है थोड़ा ईडब्ल्यूएस का ये है कि अगर इसमें सीट्स वैसे कम ही खाली रहती हैं एमजीएम में ईडब्ल्यूएस की सीट्स, जो पिछले साल से हम देखा जाए तो मतलब लगभग इसमें एक सीट भी खाली हो सकती है, नहीं भी हो सकती, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं नेक्स्ट जो है सेकंड है NSCB medical college. NSCB medical college के लिए अगर हम बात करते हैं कट ऑफ क्या हो सकता है, तो एनएससीबी MEDICAL COLLEGE के लिए कट ऑफ हो सकता है फॉर जनरल कैटेगरी के लिए 17,300 ऑल इंडिया रैंक के राउंड। अगर हम बात करते हैं ईडब्ल्यूएस के लिए, तो ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए जो हो सकता है वो 24,000 ऑल इंडिया रैंक के राउंड हो सकता है। अगर हम बात करते हैं ओबीसी के लिए, तो ओबीसी के लिए 21,000 ऑल इंडिया रैंक के राउंड हो सकता है। अगर बात करते हैं एससी कैंडिडेट के लिए, तो एससी कैंडिडेट के लिए 1 लाख के अराउंड जा सकता है। अगर हम बात करते हैं एसटी कैटेगरी के लिए, एसटी कैटेगरी के लिए हमेशा कट ऑफ नीचे ही जाता है, सबसे ज़्यादा नीचे ही जाता है इसका एसटी 2,22,000 के अराउंड।
इस बार मैंने देखा है यार एक चीज़, मतलब काउंसलिंग में यार लोग मतलब डिस्टेंस को मैटर ज़्यादा कर रहे हैं, बिकॉज एमपी में मतलब लगभग हर नियर बाई उसमें कॉलेज खोली गए हैं, तो लोग डिस्टेंस मैटर कर रहे हैं, कॉलेज को मतलब ऐसे प्रीफर नहीं कर रहे कि ओल्ड न्यू डिस्टेंस मैटर करके कॉलेज प्रीफर कर रहे हैं। तो देन अगर हम बात करते हैं भोपाल के लिए, तो भोपाल के लिए जनरल के कैटेगरी का कट ऑफ जा सकता है fourteen thousand all India rank के अराउंड। अगर हम बात करते हैं ई डब्ल्यू एस के लिए तो उसका जा सकता है seventeen thousand two hundred all India rank के अराउंड। अगर हम बात करते हैं ओ बी सी कैटेगरी के लिए तो वो जा सकता है seventeen thousand all India rank के अराउंड। अगर हम बात करते हैं एस टी कैटेगरी के लिए तो one lakh ninety eight thousand all India rank के अराउंड। अगर हम बात करते हैं एस सी कैटेगरी के लिए तो जा सकता है eighty three thousand all India rank के अराउंड। क्लियर? तो ये हो चुका हमारे टॉप थ्री कॉलेज भोपाल तक, ठीक है। अब अगर हम नेक्स्ट बात करते हैं जी आर एम सी ग्वालियर के लिए, आपको जो भी कॉलेज अलॉट हो रहा है, जो भी मिल रहा है, एवन सी पूरी शेड्यूल आप ले लीजिए, ठीक है। तो अगर हम बात करते हैं ग्वालियर के लिए तो ग्वालियर का जो कट ऑफ जा सकता है सेकेंड राउंड के लिए जनरल कैंडिडेट फॉर वो जा सकता है ऑल इंडिया रैंक ट्वेंटी थाउजेंड के अराउंड। अगर हम बात करते हैं ई डब्ल्यू एस के लिए तो जा सकता है twenty four thousand seven hundred all India rank के अराउंड। अगर हम बात करते हैं ओ बी सी कैटेगरी के लिए तो ओ बी सी कैटेगरी के लिए twenty three thousand all India rank. अगर हम बात करते हैं एस टी कैटेगरी के लिए जा सकता है two lakh forty one thousand all India rank. अगर हम बात करते हैं एस सी कैटेगरी के लिए तो जा सकता है one lakh zero one lakh five thousand all India rank के अराउंड। क्लियर गाइस? जो अगर हम बात करते हैं जी आर एम सी के बाद रीवा के लिए, तो तो रीवा के लिए जो गया है कट ऑफ है जा सकता है जनरल वालों के लिए twenty five thousand all India rank. अगर हम बात करते हैं ई डब्ल्यू एस के लिए तो ई डब्ल्यू एस के लिए twenty nine twenty nine thousand three hundred all India rank. अगर हम बात करते हैं ओ बी सी के लिए तो twenty nine thousand all India rank के अप्रॉक्सीमेट जा सकता है। अगर हम बात करते हैं एस सी के लिए तो एस सी के लिए जा सकता है one lakh twenty thousand all India rank. अगर हम बात करते हैं एस टी के लिए, थोड़ा क्या होता है रीवा का जो कट ऑफ रहता है फॉर एस टी कैटेगरी के लिए वो क्या जाता है, थोड़ा कम जाता है as compare to the new like Vidisha, ठीक है ना, इवन सागर से भी कम जाता है नीचे, two lakh eighty thousand all India rank के अराउंड जा सकता है। अब अगर हम नेक्स्ट बात करते हैं सागर के लिए, तो सागर का फॉर जनरल कैटेगरी के लिए कट ऑफ जा सकता है राउंड फिगर करके twenty six thousand all India rank. E W S candidate के लिए जा सकता है thirty five hundred all India rank. O B C category के लिए जा सकता है थर्टी थाउजेंड। अगर हम बात करते हैं एस सी कैटेगरी के लिए जा सकता है one twenty three one lakh twenty three thousand. S T category के लिए जा सकता है two lakh sixty thousand all India rank के अकॉर्डिंग, ठीक है ना, अराउंड जा सकता है। अगर हम बात करते हैं हम न्यू MEDICL COLLEGE में, न्यू MEDICL COLLEGE में देखो एक कॉमन डाउट रहता है लोगों का कि न्यू वर्सेस ओल्ड, बट देखो यार अगर मैं बात बोलूँ तो अगर आपको कोई डिस्टेंस मैटर नहीं करता, कुछ भी मैटर वगैरह नहीं करता आप, आपको इंफ्रास्ट्रक्चर, देन आप ऑलवेज प्रीफर करें कि आप ओल्ड कॉलेज मिले, ठीक है ना, बिकॉज वहाँ पे एक्सपोजर ज़्यादा होगा आपको as compare to the new medical college, ठीक है ना। वो एक समय बाद वो न्यू मेडिकल जो है उनमें ठीक रहेगा जब एक पूरा बैच पास आउट हो जाएगा, बट क्या है अभी बैच कोई भी पूरे MBBS का पास आउट नहीं है तो उतना ज़्यादा एक्सपीरियंस नहीं रहेगा लोगों को, इस कारण से। अब आप बात करते हैं विदिशा के लिए, तो विदिशा के लिए जो जनरल कट कट ऑफ जा सकता है twenty nine thousand all India rank के अकॉर्डिंग। अगर हम बात करते हैं ई डब्ल्यू एस के लिए तो thirty two thousand five hundred all India rank. अगर हम बात करते हैं एस सी कैटेगरी के लिए तो one lakh thirty thousand all India rank के अकॉर्डिंग। एस टी के लिए two lakh eighty eight thousand all India rank. अगर हम बात करते हैं जो मैंने बोला था ना कि वो जो रीवा का कट ऑफ है वो रतलाम लाइक कॉलेज से भी मतलब नीचे आ जाता है, ठीक है ना। तो अगर हम बात करते हैं ओबीसी कैटेगरी के लिए तो ओबीसी कैटेगरी के लिए थर्टी फोर के तक जा सकता है अराउंड, ठीक है। अब नेक्स्ट हम बात करते हैं रतलाम के लिए, तो रतलाम का जो MEDICL COLLEGE है उसका जो कट ऑफ हो सकता है, उसका कट ऑफ जा सकता है फॉर जनरल कैंडिडेट के लिए thirty thousand five hundred all India rank. OBC candidate के लिए जा सकता है थर्टी फाइव के के around, and for EWS candidate thirty four point five K के अराउंड। अगर हम बात करते हैं इसका थोड़ा क्या होता है कि जो रतलाम का ई डब्ल्यू एस का है उसका कट ऑफ थोड़ा ऊपर रहता है as compare to the OBC, ठीक है। जो फॉर एस एस सी कैटेगरी के लिए बात करते हैं तो एस सी कैटेगरी के लिए one lakh thirty seven thousand all India rank के अराउंड जा सकता है। अगर हम बात करते हैं एस टी कैटेगरी के लिए तो two lakh seventy thousand all India rank के अराउंड रहेगा। अगर अब हम बात करते हैं next medical college Datia government college, तो दतिया के लिए अगर हम बात करते हैं जनरल कैटेगरी के लिए, देखो इसका क्या रहता है जो दतिया का जनरल के लिए मतलब कोई भी अगर हम बात करते हैं तो देन क्या होता है इसका तो सबसे पहले एसटी का जो रहता है इसका लो जाता है, ठीक है ना।
और जो जनरल का रहता है वो खंडवा से क्लोज बाई रहता है, ठीक है ना। तो अगर हम बात करते हैं जनरल के लिए तो दतिया का तो थर्टी फाइव के के राउंड रहेगा। और ई डब्ल्यू एस के लिए अगर हम बात करते हैं तो thirty seven point five K के राउंड। अगर हम बात करते हैं उसके ओ बी सी के लिए तो थर्टी एट के के राउंड रहेगा। अगर हम बात करते हैं एस सी कैंडिडेट के लिए तो एस सी कैंडिडेट के लिए one lakh forty five thousand all India rank के राउंड। अगर हम बात करते हैं अब एस टी कैटेगरी के लिए तो एस टी कैटेगरी के लिए रहेगा लगभग three lakh nine thousand all India rank, ठीक है ना। वही ना बोला इसका एस टी कैटेगरी का जो कट ऑफ रहता है वो बहुत ही नीचे जाता है एज़ कंपेयर टू the मतलब खंडवा सी I am S के से नीचे भी जाता है, ठीक है ना। तो वही है। अब नेक्स्ट अगर हम MEDICL COLLEGE की बात करते हैं खंडवा की, तो देन खंडवा का जो जा सकता है कट ऑफ जनरल के लिए तो बोला कि वही दतिया के क्लोज बाई रहता है, अराउंड थर्टी फाइव के के राउंड ही रहेगा जनरल कैंडिडेट के लिए। अगर हम बात करते हैं ओबीसी के लिए थर्टी सेवन पॉइंट फाइव के के राउंड है। एसटी कैंडिडेट के लिए जो जाता है two lakh eighty two thousand all India rank. अगर हम बात करते हैं एससी कैटेगरी के लिए तो one lakh forty seven thousand all India rank. E W S candidate के लिए थर्टी एट फाइव के के राउंड जा सकता है, ठीक है ना। मैंने बोला ना कि इस बार डिस्टेंस लोग मैटर करेंगे, इस कारण से आप देख सकते हैं कि मैंने जो रीवा का कट ऑफ बोला था कि जो एसटी के लिए तो वो टू एट्टी के लगभग, और यही खंडवा का भी वही टू एट्टी टू के जा रहा है। तो मतलब लोग डिस्टेंस को मैटर कर रहे हैं, ठीक है। अगर हम बात करते हैं सी I am S के लिए, सी I am S, तो सी I am S क्या हो रहा है कि जनरल कैंडिडेट के लिए जा सकता है वो लगभग थर्टी सेवन के के अराउंड। अगर हम बात करते हैं ओबीसी कैंडिडेट के लिए तो थर्टी एट पॉइंट फाइव के। अगर हम बात करते हैं एसटी कैंडिडेट के लिए तो थ्री लाख के अराउंड जा सकता है। अगर हम बात करते हैं एससी कैंडिडेट के लिए तो one forty eight thousand, one lakh forty eight thousand के अराउंड जा सकता है। ई डब्ल्यू एस कैंडिडेट के लिए जा सकता है फोर्टी के के अराउंड, ठीक है। अब रही बात देखो लास्ट MEDICAL COLLEGE, जैसे लास्ट दो हैं शहडोल एंड शिवपुरी, तो इनमें क्या होता है कि वो क्लोज बाई रहते हैं हमेशा, ठीक है ना। जैसे ई डब्ल्यू एस की तो मान लो शहडोल की चली गई ऊपर, शिवपुरी की चली गई नीचे, तो जनरल के लिए शहडोल की चली गई, तो क्लोज बाई रहता है इनमें। बट अगर हम बात करते हैं वैसे अगर हम बात करें तो शहडोल के लिए जो जा सकता है जनरल के लिए तो फोर्टी वन के। अगर हम बात करते हैं ओबीसी के लिए forty two K and ST candidate के लिए three lakh ten thousand all India rank के अराउंड, मतलब वही ये दतिया के राउंड फिगर में ही रहता है इसका cut off for ST category के लिए, ठीक है ना, शहडोल का। एससी कैंडिडेट के लिए जो जा सकता है वन, ये है one lakh fifty two thousand all India rank, ठीक है ना। एंड शिवपुरी उसके क्या बोलते हैं कि ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए जो जा सकता है वो forty two thousand five hundred K के अराउंड जा सकता है। अगर हम बात करते हैं शिवपुरी MEDICL COLLEGE की, एक सजेशन मैं दूंगा, अगर कोई भी रीवा बेल्ट का है, मतलब बिंद, विंध्य प्रदेश का है जो भी, तो वो प्रीफर करे Shahdol as compare to the Shivpuri, इतनी ज़्यादा दूरी जाने के मतलब, because कोई भी मैटर नहीं करता कि आप शिवपुरी में पढ़ रहे हो शहडोल में पढ़ रहे हो, इसमें कोई मैटर नहीं करेगा। तो अगर कोई भी बंदा अगर रीवा बेल्ट के अराउंड हो तो देन वो मतलब अगर उसको शहडोल शिवपुरी में चूज़ करना हो तो हमेशा वो शहडोल को चूज़ करे, बिकॉज इतना दूर जाने की कोई मतलब कोई फैक्ट नहीं है कि कोई भी मतलब आपको लॉस होगा। अगर हम बात करते हैं जनरल के लिए तो थर्टी नाइन पॉइंट फाइव के के राउंड जा सकता है। वही बोला कि शहडोल एंड शिवपुरी में अप्रॉक्स कट ऑफ हो सकता है। ओबीसी के लिए देखो जैसे फोर्टी पॉइंट फाइव के के राउंड जा सकता है। अगर हम बात करते हैं ईडब्ल्यूएस के लिए तो ईडब्ल्यूएस का फोर्टी थ्री के के जो फाइनल कट ऑफ रहेगा वो लोग वो शिवपुरी का ही जा सकता है। एससी कैटेगरी के लिए जो जा सकता है one lakh fifty one thousand all India rank. अगर एसटी की बात करें तो three lakh two thousand all India rank के अराउंड जा सकता है, ठीक है। तो ये रही बात GOVERNMENT MEDICAL COLLEGE की, ठीक है ना। अब देखो जो ये मतलब ये जो पूरा कॉलेज वाइज का कट ऑफ है ये डिपेंड भी करता है सीट पे, ठीक है ना, कि एक सीट का क्या कैसा मतलब कितनी वैकेंट है। अगर मैं बात करता हूँ कि जो लास्ट ईयर के ट्रेंड की जो हमने एनालिसिस की है, अगर उसके अराउंड रहा ये तो देन इतना तो श्योर है, मतलब ये इससे तो कम मतलब ऊपर नहीं जा सकता, ये तो मतलब बहुत ज़्यादा चांसेस हैं कि इससे नीचे ही आए। बट वही है कि फाइनल जो रहेगा वो सीट वैकेंसी के ऊपर डिपेंड करता है। इस बार जो स्टेट की सेकेंड राउंड के लिए जो सीट होंगी वो ऑल इंडिया से लगभग थर्टी परसेंट रिवर्ट बैक होंगी, बट स्टेट की जो कैंडिडेट हैं वो शायद कुछ ही लोग गए हैं, तीस या चालीस लोग ही लगभग गए होंगे। तो वही है कि अब देखते हैं कितनी सीट्स खाली रहती हैं। लगभग अगर सौ एक सौ बीस सीट खाली रहती हैं तो ठीक ही है, अच्छी बात है। तो वो अब दस तक उसको वेट करना पड़ेगा। अगर हम बात करते हैं देखो प्राइवेट के लिए, तो प्राइवेट के लिए अगर हम बात करें तो देखो यार प्राइवेट का जो कट ऑफ है सेकेंड राउंड का, एक बात मैं क्लियर कर दूं कि देखो क्या होता है कि जो प्राइवेट में क्या देखो क्या ट्रेंड रहता है कि बहुत से लोग क्या करते हैं कि फर्स्ट राउंड में गवर्नमेंट गवर्नमेंट ही भर देते हैं, ठीक है ना, प्राइवेट नहीं भरते। तो क्या होता है उनको सीट तो अलॉट नहीं होती है, बट फिर क्या हो जाता है कि प्राइवेट का जो सेकंड राउंड का कट ऑफ नीचे इसलिए नहीं आता फॉर मैक्सिमम आपने देखा होगा जनरल ओबीसी एंड एससी के लिए, बिकॉज क्या होता है कि कैंडिडेट ने गवर्नमेंट फर्स्ट राउंड में भरा, अब सेकेंड राउंड में उन्हें प्राइवेट भरा तो उनको अलॉट तो हो जाता है, बट क्या रहते हैं वो कट ऑफ के अंदर वाले ही कैंडिडेट रहते हैं। तो इस कारण से जो प्राइवेट का कट ऑफ हो सकता है वो सेकेंड राउंड के लिए वो लगभग क्लोज अराउंड जनरल के लिए लगभग वही हो सकता है एट्टी नाइन थाउजेंड थ्री हंड्रेड। देखो एक बात मैं क्लियर कर दूं, शायद मे बी क्या हो सकता है, जैसे मान लो इसके वही ना कि जो अंदर के कैंडिडेट रहते हैं वो अलॉट करवा लेते हैं, इस कारण से कट ऑफ जो रहता है नीचे नहीं जाता। तो मेरी एनालिसिस तो यही है, ठीक है ना, कि लगभग इतना ही कट ऑफ रहे, बाकी डिपेंड करता है क्या है। बट जो एक लास्ट ईयर का ट्रेंड है, बहुत से लोगों ने ये भी बताया होगा कि शायद ये नीचे ninety five thousand all India rank तक आए, बट मेरे अकॉर्डिंग ये इतना ही जाएगा, बाकी देखते हैं कितना रहता है। अगर हम बात करते हैं ओबीसी के लिए, तो ओबीसी के लिए नाइन्टी थ्री थाउजेंड इसी की जो फर्स्ट राउंड का कट ऑफ था ना उसी के नियर बाई रहने वाला है। एसटी के लिए ज़रूर नीचे जाता है, एसटी कैंडिडेट के लिए लगभग एट लाख के अराउंड जा सकता है। अगर हम बात करते हैं एससी कैंडिडेट के लिए, तो एससी कैंडिडेट के लिए भी लगभग वही जो फर्स्ट राउंड का कट ऑफ था two lakh forty four thousand six hundred के अराउंड रहेगा, ठीक है ना। तो मैं बता रहा हूँ जो प्राइवेट का सेकंड राउंड का कट ऑफ रहेगा ना वो उसी के अराउंड रहता है for general, OBC and SC, ठीक है ना। बिकॉज क्या होता है बहुत से लोगों ने मतलब क्या करते हैं फर्स्ट राउंड में केवल गवर्नमेंट सीट के वो करते हैं, सेकंड राउंड में फिर क्या करते हैं जब उनको गवर्नमेंट नहीं मिलती तो विद इन वो फिर प्राइवेट सेलेक्ट करते हैं। तो जो कट ऑफ के अंदर ही वाले कैंडिडेट ऐसा करते हैं, तो देन क्या होता है कि कट ऑफ जो रहता है सेकंड राउंड में प्राइवेट का वो नीचे नहीं आ पाता है, ठीक है। तो यही है, बाकी देखते हैं क्या होता है, शायद मेरी एनालिसिस गलत भी हो सकती है, बट ये है कि जो ये मतलब जो मैंने ये एनालिसिस की है लगभग मोस्ट प्रोबेबली ये चांसेस मतलब 95% से लगभग एक्यूरेट हो सकती है, ठीक है। तो ये पूरा रहा हमारा कट ऑफ का कॉलेज वाइज का। तो अब आपको वेट करना पड़ेगा कि सीट वैकेंसी 10 तारीख को आने वाली है, ठीक है ना। अभी तो एक्सपांड हो गया है, 4 तक हो गया है अलॉटमेंट, ठीक है ना, कॉलेज अलॉटमेंट डॉक्यूमेंट स्क्रूटनी का। तो 10 को वैकेंसी आएगी, तो उसके बाद और क्लियर होगा कि कितना कॉलेज का कट ऑफ जा सकता है। So thank you guys for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय। और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिएगा, और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करिएगा, शेयर करिएगा।